फ्रेंड्स, सबसे पहले गला कट करने के लिए हम पेस्टिंग बुकरम लेंगे और उसे डबल फोल्ड कर लेंगे। डबल फोल्ड करने के बाद फ्रेंड्स, जितना हमें डीप गला चाहिए हम वो निशान लगा लेंगे। फ्रेंड्स, मैंने ये सेवन इंच लिया है और तीन इंच इसकी ब्रॉड ली है। अब हम इसे एक रेक्टेंगल शेप में ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स, हम अपने नेक की जो शेप हमें देनी है वो हम शेप देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स, जितना बड़ा हमें गला रखना है, मतलब जिस इसके अंदर हम पैच सेट करेंगे उसकी लंबाई जितनी हमें रखनी है हम रखेंगे। मैंने ये चौदह इंच रखी है, आप अपनी पंद्रह इंच भी रख सकते हो, तेरह इंच भी रख सकते हो। उसके बाद फ्रेंड्स, मैं ये पौना इंच चौड़ाई में गला ले रही हूँ, जो हमें पैच बनाना है उसकी ये चौड़ाई है, इसे हम मिला देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स, हम अपने जो ऊपर हमने जैसे शेप दी है सेम ऐसे ही पौना इंच पे निशान लगा के ये हम शेप दे देंगे। फ्रेंड्स, इसका आपको बड़ा ही ध्यान रखना है कहीं से हमारे गले चौड़ा या पतला ना हो। ऐसे ही हमने ये पैच की शेप दे दी है फ्रेंड्स। अब हम जो हमें बाहर का हमें कट करना है उसका निशान लगाएंगे। इसके लिए फ्रेंड्स मैंने दूसरे कलर का ये स्केच लिया है। ऐसे ही हम पौना पौना इंच और बाहर की साइड ये निशान लगा लेंगे। मैंने ये सभी निशान लगा लिए हैं। अब इन सभी निशानों को हम मिला देंगे। जैसे जिस शेप में हमारा गला है उसी शेप में हम इन्हें मिला देंगे। ऐसे हम अपनी शेप भी ड्रॉ कर लेते हैं। इसमें फ्रेंड्स जो हमारी ब्लू कलर की लाइन है इसे हम सबसे पहले कट करेंगे, क्योंकि ये हमारे गले की शेप है। ये ब्लू कलर की लाइन पे इसे हम कट कर देंगे। अगर फ्रेंड्स आपसे गला हिलता है तो आप ऑल पिन लेके इससे सेट कर सकते हो। उसके बाद फ्रेंड्स जो हमारा अंदर का पैच है उसे हम कट करेंगे, जो हमारा पिंक कलर से बना हुआ है। इन निशानों पे हम कटिंग कर देंगे। ये फ्रेंड्स हमें आगे की साइड नहीं लेके जाना है। अब ये हमारा जो पैच है उसकी कटिंग हो गई है और साथ में हमने अपने गले की भी कटिंग कर ली है। आपको फ्रेंड्स ये बड़े ध्यान से कट करना है। ये हमारा गला कट हो गया है और ये उसके अंदर का पैच है। अब फ्रेंड्स जो हमारा ये है, जिस भी कपड़े का हमें पैच बनाना है उसे हम प्रेस से चिपका लेंगे। और गले को भी फ्रेंड्स, गले को मैंने अपने सूट के कलर के साथ चिपका लिया है और ये हमारा पैच हम कंट्रास्ट में लगाएंगे जैसा हमारे कमीज़ में प्रिंट है। फ्रेंड्स एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर लिया है और मैंने ये हल्के हल्के कट लगा दिए जिससे हमारा ये कपड़ा अच्छे से फोल्ड हो जाए। नॉर्मल गले की तरह हम अपना गला तैयार कर लेंगे। अब हम अपने कमीज़ में बीच का निशान लगा लेंगे और गले के बीच के निशान से मिला के सीधी सिलाई लगा लेंगे, या फिर फ्रेंड्स आप ऑल पिन का भी यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये मैंने सिलाई लगा ली। नॉर्मल जैसे हम गला बनाते सेम ऐसे ही हम ये गला बना लेंगे। अब यहाँ पास पास से हम सिलाई लगा लेंगे। फ्रेंड्स ये सिलाई लगा ली है, अब इसे हम कट कर लेंगे। फ्रेंड्स जहाँ पे हमें नोचेज लगाने हैं आप देख सकते हो, जहाँ कोने हैं वहाँ पे मैंने नोचेज लगा लिया। उसके बाद इसे मैंने फोल्ड कर दिया है। फ्रेंड्स नॉर्मल हमें ये तुरपाई करनी है तो मोटी सिलाई लगा के इसे हम पूरे गले को फोल्ड कर लेंगे। ये फ्रेंड्स मैंने फोल्ड कर लिया है। उसके बाद हम अपने पैच को रेडी करते हैं इसमें फिल करने के लिए। तो हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, जहाँ पे हमारी ये पेस्टिंग बुकरम चिपकी हुई है वहाँ पे हम ये निशान लगाएंगे चौक से ऐसे कपड़े को फोल्ड कर करके, क्योंकि फ्रेंड्स इसका आपको जैसे हम अपने गले में ये पैच भरेंगे तब हमें इन निशानों की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि हम जो सिलाई लगाएंगे इस निशान के ऊपर से ही हम ये सिलाई लगाएंगे। ऐसे हम फोल्ड करके पूरे पे निशान लगा लेंगे। इस निशान से फ्रेंड्स हमारा जो पैच है वो टेढ़ा नहीं होगा, इसीलिए हम ये निशान लगा लेते हैं। ये मैंने निशान लगा लिया फ्रेंड्स। अब इसे मैंने दूसरे कपड़े पर पेस्ट कर लिया है जो हमें पाइपिंग लगाऊंगी मैं उस पर। और फ्रेंड्स ये सिलाई लगाने के बाद हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। कट करने के बाद फ्रेंड्स इसमें हम नोचेज लगा देंगे। ये मैंने पूरे हमारे गले पे नोचेज लगा लिए। अब हम इसे ऐसे फोल्ड करेंगे ताकि हमारी पतली पतली पाइपिंग निकल आए। अच्छे से हम इसे सेट कर लेंगे। आप देख सकते हो फ्रेंड्स ऐसे हम पाइपिंग निकालेंगे और इसके ऊपर से हम इसे सिलाई लगा लेंगे ऐसे अच्छे से। फ्रेंड्स ये हमारी सिलाई लग गई है और एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट कर देंगे जितना भी हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है। फ्रेंड्स हमें अपने पैच के जो एक फैब्रिक है इससे थोड़ा सा ज़्यादा रखना है, क्योंकि जो हमारा ये पैच वाला कपड़ा है ये थोड़ा हार्ड है, ब्रोकेट का कपड़ा है, ये स्किन पे चुभता है, इसीलिए हम जो हमारा नीचे का सॉफ्ट कपड़ा है उसे हम ऊपर की साइड फोल्ड कर देंगे, जिससे हमारे ब्रोकेट के ये धागे भी नहीं निकलेंगे और ये चुभेगा भी नहीं।
ऐसे हम पूरे कपड़े को फोल्ड कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये मैंने पूरा कपड़ा फोल्ड कर लिया है। अब हम अपने गले में अपने पैच को भरेंगे। जो हमने निशान लगाए थे उस निशान से बिल्कुल हमारे गले को मिलाकर हम ये सिलाई लगाएंगे। आप देख सकते हो फ्रेंड्स, सेम ऐसे ही हमें पूरे गले पे उस निशान के ऊपर से सिलाई लगाते हुए हमें अपने पैच को फील कर देना है। फ्रेंड्स, काफ़ी ही आसान है ये गला बनाना और मैंने भी इसमें कोशिश की है आपको बड़े अच्छे से समझाने की। अगर आपको कहीं से भी कुछ समझ ना आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। और फ्रेंड्स, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, सेम आप दूसरे डिज़ाइन भी बना सकते हो इससे आइडिया लेके। हम फ्रेंड्स पूरे गले पे ऐसे ही अपनी सिलाई लगा लेंगे। आपको ध्यान रखना फ्रेंड्स, कहीं से टेढ़ा नहीं करना है अपने गले को। हमने जो निशान लगाए थे उन्हीं निशानों से मिलाकर हम ये सिलाई लगाएंगे। और फ्रेंड्स, जहाँ पे हम सिलाई को ख़त्म करते हैं और शुरू करते हैं वहाँ पे हमें पक्का करना चाहिए ताकि हमारी सिलाई ना हटे। इसके बाद फ्रेंड्स, अब हम ये लेस लगाएंगे इसके ऊपर। नॉर्मल जैसे हम लेस लगाते हैं ऐसे ही हम अपनी लेस को लगा लेंगे। जहाँ पे कोना आएगा वहाँ पे हम लेस को हल्की सी फोल्ड कर देंगे। आप देख सकते हो जैसे मैंने ये फोल्ड की है, क्योंकि यहाँ पे हमारा कोना था। कोना बनाने के लिए हम अपनी लेस को फोल्ड कर देते हैं। ऐसे ही हम पूरी लेस को लगा लेंगे। जहाँ पे हमारा कोना बनेगा, जैसे हमारा नीचे कोना बना है तो यहाँ पे भी हम एक चुन्नट दे देंगे और दूसरी साइड भी हम चुन्नट दे देंगे। ऐसे चुन्नट देते हुए हम अपनी पूरी लेस को लगा लेंगे। फ्रेंड्स, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है लेस लगाने में। उसके बाद फ्रेंड्स, अब हम इसके ऊपर से एक और सिलाई लगा देंगे क्योंकि हमारी लेस चौड़ी है, इसीलिए एक और सिलाई हम लगा देते हैं। हमारी ये लेस लग के रेडी हो गई है, आप देख सकते हैं। और अब हम यहाँ पे बटन लगा देंगे। पहनने के बाद हमारे गले की ये लुक आई है। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट।